इसमें पूरे देश में One Nation, One Election की चर्चा हो रही है कल जब से पढ़ान मंत्री मोधी की बात आई है तब उसके बाद से पूरे देश में चर्चा है और मैं पढ़ान मंत्री के संसदिय छेत्र बरानसी में हूँ और खास्तोर पर मैं 80 छेत्र में हूँ जो रायनेतिक और समाजि ग्रूप से काफी जागरू की लाका है तो आए बात हम करते हैं कि One Nation, One Election पर यहां की जनता की क्या रहा है बाइस सब्सक्राइब का निमासी हूँ यह अभी तक जो कल रानमंत्री जी ने One Nation, One Election की बात की है कि बहुत काबिले टारीफ है इस से देश के सब्सक्राइब बड़ इवियाम तमाम तरह की जो समस्याइब तो बंदोगा देश का आठीक इस्टी देश का पैसा बचेगा वन नेचन वन इलेक्शन के साथ साथ वन नेचन वो जो वन लेशन के साथ जो सारी समधेश की जो चीजें है अर्थवेवस्था से लेके जन मानत से सुविधा तक One Nation, One इलेक्शन के साथ साथ वो भी लागू होनी चाहिए हम इसका तहे दिल से स्वागत करते हैं अभी नंदन करते हैं बाबा विश्पनाज से कामना करते हैं कि वन नेचन वन इलेक्शन जल से जल दो जिससे की देश की जनता को रहत मिले उनके उपर आठीक बोश का कम पड़े और उनके जो समस्याइं वो जल से जल भी सुल देने का भी काम सुगाई थे राजेस विश्पना जी बाबा स्रीकासी विश्पना जी से कामना कर रहे हैं कि पूरे देश में वन नेशन वन इलेक्शन की परनाली लागू हो तब इस देश को अर्थ की अर्थ बेवस्ता और म क्या विश्पना रहे हैं हम उदान अरायन सिंग फ्रीडम फाइटर उदान सेंग ट्रस्ट आल इंडिया फ्रीडम पाइटर जो वन नेशन वन इलेक्शन इस वेरी नाइस बेरी एक्सिलेंट बट हमारे देश के परधान मंत्री ने बहुत इसको चल्दी लाया है इसको इत काती सल्ब्त बात चुना होना है कि करते हैं यह की बहुत संदर लेकिन असंबह है यूपी एलेक्शन चार साल बाद मित्रों इसको डिजाल करके ऐसा विद्र नहीं होगा कि चार साल के एलेक्शन को हम साल बर छा महिन बाद सबको समीकर्ण में एक कर दें तो यह बहुत अच्छा हमारे मोदी जी पर्धान मंत्री जी जो लाय हैं वन नेशन वन इलेक्शन वरी नाइस वरी एक्सलेंट बट इस यह कार्पोरेशन जिला पंचायत पूरा नहीं ही लगता है कि रहते हैं उसलंप में राते हैं अपने हम घर में रचे या जीवन या मरड़त जीवन दुर्योधन होका इंसा का इस्कर्काहिए जा क्या गद्सक्राइश को बूमाणेश नहीं तो कि मारे यह बताए तो है तो बहुत अच्छी लेकिन यह असंभाव है हमको लगता है संभाव है हमारे बीच कुछ लोग है भाइसा बाप वन नेशन और वन एलेक्शन पर जो है हम बात करेंगे आपका नाम क्या बाइसा मदल मिश्राय रूखित अच्छा जी ओकिन साब बताई कि वन ने जो वन नेशन और वन एलेक्शन की बात कर रहे हैं इससे कम से कम लाखो करोड उपया जो हमारे टेक्सपेर हैं उनका पैसा बचेगा और एक बार में ही एक पांच साल के बाद एक चुनाव होगा जो सभादसत पारसत से लेके सांसत का चुनाव हम कर सकते हैं जिसे कई प्रणार मंत्री मोदी जी इसको ला रहे हैं जितना जल्द सुरू हो जाए यह देश हित में अच्छा है तो देखिए ओकिल साहब का कहाना था कि जितना जल्द लागू हो जाए और देश हित में अच्छा है